अध्याए पाँच धीरज और धीरज से खरा निकलना और खरे निकलने से आशा उत्पन होती है और आशा से लज्जा नहीं होती क्योंकि पवित्र आत्मा जो हमें दिया गया है उसके द्वारा परमेश्वर का प्रेन हमारे मन में डाला गया है क्योंकि जब हम निर्बल ही थे तो मसी ठीक समय पर भक्ति हीनु के लिए मरा, किसी धर्मी जन के लिए कोई मरे, ये तो दुरलब है, परन्तु क्या जाने किसी भले मनुष्य के लिए कोई मरने का भी हियाब करे, परन्तु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीती से प्रकट करता है, कि जब हम पापी ही थे, तब ही मसी हमारे लिए मरा, सो जब कि हम अब उसके लोहो के कारण धर्मी ठहरे, तो उसके द्वारा कुरोट से क्यों न बचेगे, क्योंकि बैरी होने की दशा में तो उसके पुत्र की मृत्यू के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ, फिर मेल हो जाने पर उसके चीवन के कारण हम उद्धार क्यों न पाएंगे, और केवल यही नहीं, परन्तु हम अपने प्रभू, यिशू मसी के द्वारा, जिसके द्वारा हमारा मेल हुआ है, परमेश्वर के विशे खमंड भी करते हैं, इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया, और पाप के द्वारा मृत्यू आई, और इस रीती से मृत्यू सब मनुष्यों में फैल कई, इसलिए कि सब ने पाप किया, क्योंकि व्यवस्था के दिये जाने तक पाप जगत में तो था, परन्तु जहां व् इन लोगों पर भी राज्ज किया, जिन्होंने उस आदम के अपरात की नाई, जो उस आने वाले का चिन्न है, पाप ना किया, पर जैसा अपरात की दशा है, वैसी अनुग्रह के वर्दान की नहीं, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपरात से बहुत लोग मरे, तो परमेश्वर का अनुग्रह है, और उसका जो दान एक मनुष्य के अर्थात, येशु मसी के अनुग्रह से हुआ, बथेरे लोगों पर अवश्य ही अधिकाई से हुआ, जैसा एक मनुष्य के पात करने का फल हुआ, वैसा ही दान की दशा नहीं, क्योंकि एक ही के कारण, दंड की आग्या का फैसला हुआ, परन्तु, बहुत धेरे अपराधों से ऐसा वर्दान उत्पन हुआ, कि लोग धर्मी ठेरे, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराद के कारण, मृत्यु ने उस एक ही के द्वारा राज्य किया, तो जो लोग अनुग्रहे और धर्म रूपी वर्दान, जैसा एक अपराध सब मनुष्य के लिए दंड की आग्या का कारण हुआ, वैसा ही एक धर्म का काम भी। परन्तु, जहां पाप बहुत हुआ, वहां अनुग्रह उससे भी कहीं अधिक हुआ, कि जैसा पाप ने मृत्यू फैलाते हुए राज्य किया, वैसा ही हमारे प्रभु यिशू मसी के द्वारा अनुग्रह भी अनन्त जीवन के लिए धर्मी ठेराते हुए राज्य करें। अन्त जीवन करें।